नितो कपोर ने रनबीर को लेकर एक ऐसा खुलासा किया था जिस वक्त काफी चर्शा में है जी हाँ रनबीर कपोर काफी इर्रेगुलर थे स्कूल में जी हाँ रनबीर कपोर के ये राज खोले हैं नितो कपोर ने रेसेंटली नोंने कहा कि हमेशा ही कंप्लेंस मिलते थे हमें उनके लिए हमेशा ही कंप्लेंट सुनने पड़ती थी हमी हमेशा ही स्कूल में इंबर्स गिया जाता था रनवीर कपूर ने हमेश श्कूल में काफी इंबर्स किया है उनके good looks, versatile performance, रहंबर्स personality से अलग अगर उनकी real life की बात की जाए तो वो बहुत ही बुरे थे स्कूल में तुने याद किया और कहा रनवीर के स्कूल से कितनी जादा हमें कंप्लेंट आती थी क्लास बंग करने की उनकी बुरी आदत की वज़े से हम हमेशा तंग रहते थे रनवीर बहुत नौटी थे हमेशा कंप्लेंस मिलती थी हमेशा हमेशा हमी आकर लोग कहते थे कि वो पड़ते नहीं है वो बिल्लियों के साथ पुतों के साथ खेल रहे हैं अगर टॉय घर पे आ जाए तो वो उनके साथ नहीं खेले वो उससे तोड़ देंगे विल्कुल कैसा फंक्शन करता है और फिर बात करते काफी परिशान रहे हम रनवीर को बड़ा करने में तब मुबाइल नहीं था कोई भी दोस्ट फोन करता था तो अगर पापा ने फोन उठाया तो कुछ बोलता ही नहीं था Everybody used to give the phone down, nobody used to speak ऐसा जमाना था रनवीर के childhood memories की बात करती भी नेतु ने बात की है और वहीं ने तो उन्हें मारा भी करती थी नेतु कपूर की बारे में रनवीर ने बताया की एक बार मंदिर पहुच आये थे वो थांग पहन कर जिसकी वजह से उन्हें पिटाई भी सहनी पूँए रपस्ट हैं